बायो केमिक की स्टुडेंट थे है रबाद के रबाद के रबाद की जब बायो केमिकल्स के स्टुडेंट्ड नेहाई पुरी तो है difर र चीज दिखाई नहीं दे रही थी आप क्या सोचते हैं कोई क्या कर सकता है जब यह कॉश्चन मेर की दिमाग में खड़ा हुआ कि जो मैंन का बायो प्रड़क्ट है जो भी मल वगरा निस्कासित होता है तो सीवर कनेक्टिट कर दिया सब कहां के सैप्टी टेंक हैदराबाद म मल है वो एक जगह पर स्टूर होता था तो उसको खतम करने के लिए क्या दिमाग कोई चलाएगा तो बायो कैमितल के स्टूडेंट ने उसमें लिक्विट क्लोरीन डाल करके उस पीले को वाइट कर दिया और पीले को वाइट करने के बाद उसमें से उसकी स्मेल गायाब कर क्लोरीन एने सियल आपने अगर नमक का सूत्र सुना हो तो बंदू मलब सोडियम अलग होता है क्लोराइड अलग होती है एने सियल टू यह उसका रासानिक फॉर्म है और जहां हम रहते थे पहले एजजियम वहाँ पर हुकम चल जूट मिल एंड इंडिस्ट्रीज और मलब क्लोरीन बनाने का प्रोसेज वहीं पे होता था लिक्वेट क्लोरीन होती है पाउडर फॉर्म में क्लोरीन होती है गैस फॉर्म में क्लोरीन होती है और सब अलग अलग चीजों में काम आती है जो बास के पेड़ होते है उसको साफ करने के लिए लिक्वेट क्लोरीन काम आती फिर जो वो पूरा एक पेश्ट के रूप में था उसको ड्रायर में डाल करके सुखा दिया उसका पौडर फार्मिंग कर दी और सबसे बड़ी बात तो यह है कि कानपुर की गुटका फैक्ट्रियों में बैच करके बड़ी-बड़ी कंपनियों के गुटकों में पैक हो करके वो मल लोगों को पाउच में अंदर तक खिला दिया यह ग्यान के दुरुपयों का यूग है बंदुआ आपको आश्यर होगा लगता है ना कि हम जिस कंपनी का गुटका खाते हैं यह तो बहुत फ्रेश है और बढ़िया है जब आपको पता चले कि बायो केमिक के स्टुड बढ़ा है कभी आप सोच भी नहीं सकते कुछ नहीं सोच सकते और आपको तो खुलते ही साथी घुजबो आती है तेज स्मेल आप किसी भी कंपनी के गुटके को पांच मिनट के लिए एक पानी में डाल दीजिए थोड़ी देर उसको हाँ से मसल के देखिए फिर आपको पत थोड़ी सी कटती है और चूणा उसके उपार लगता है तो आपको थोड़ी सरसराहट सी होती है इसके चक्कर में आप बार-बार मौट मेर के रूप में ऐसे पाउच के प्रोडेक्ट खाते हैं बायो कैमिक के चटुडेंट ने पूरा मानाव मल उछा करके पाउचों में पैक करके कानपुर की गुटका फैक्टरियों में जा करके एक बार अबजर्विशन तो करिये बंदू हो तब समझ में आएगा ये गुटका खाने वाले लोग सुबह सुबह मानों का मल खा करके अपने जिनकी सुर्वात करते हैं ये बायो कैमिक के स्टुडेंट का कमाल है हड्डियों का देर मिलता है दुनिया बर की कि चक्कर में कैसे यूरिया से साबून से सैंपू से दूद बनाते हैं कैसे सड़ी हुई चीजों से अच्छी पीजा बर्गर बनाते हैं और आपको खिलाते हैं जो हमारे आगा विंजन ही नहीं था वो सब हम आप खा रहे हैं उसब कुछ कर रहे हैं यह इसमाल स्केल इंडस् करनाकर दो था खालत हैं ऐस आपको फ्रहे नहीं इसका काना था